हेलो गाइज और वेलकम तो माई चैनल, तो आज हम बात करेंगे स्सक्राइज के बारे में, उसको कैसे और लाइन फॉर्म बरें और कैसे बुरा प्रोसेस है, तो यहां पर आपको बताता हूं, तो पहले आप ग्रोम में जाहिए और वहां पर सरकाई रिजल्ट को सर्च करिए जैसे कि मैं पहले एक दर्च कर लिया हूं, और उसमें आप नीचे आएंगे, तो यहां पर लेटेस्ट जॉब में पहला आप्शन इस्तों में चल ला है, स्सक्राइज कर देंगे, तो अब इसकी डेटर छे तारीक को आई है, बरने की, और लास्ट डेट है, पंदर बारह है 2020, और जनरल OVC के लिए application fees है 100 रुपए और SCST के लिए free है, eligibility देख लेते हैं, must have past 10 plus 2 intermediate exam in any recognized board in India, 10 plus 2 ही होना चाहिए, और age limit है 18 से 27 साल के वीच में, तो form कैसे fill करना है वह आप देखते हैं, अब नीचे आएंगे तो यहां पर apply online लिखा है, वहां पर click clear कर देंगे, फिर उसके बाद अब कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा, और यहां पर आप देखेंगे यहां पर new user लिखा है, new user पर click करेंगे, अब यह तीन step में form आपको fill करना पड़ेगा, पहला है basic detail, दूसरा है additional and contact detail, और तीसरा है photo and signature detail, तो इसमें पहला option मांग रहा है, do you have अधार, तो उसको yes कर देंगे, और यहां पर आपको अधार नमबर डालना होगा, और दूसरे में verify अधार नमबर, तीसरा है type of ID, तो आप आधार का डाली चुके हैं, तो उसको छोड़ देना है, ID नमबर भी छोड़ देना है, और चौरते में आपको नाम डालना है, 2A में आपको नाम तो इसमें आपको नहीं रखना है, और second D में भी कुछ नहीं करना है, और अब तीसरे A में बात करते हैं, 3A में, तो यहां पर आपको father name डालना है, तो उसको फिल कर देंगे, फिर verify father's name भी कर देंगे, यहां पर आपको mother's name डालना होगा, और verify mother's name, अब date of birth 5A की बात करते है तो यहां 5A में डेट of birth डालना है, फिर verify date of birth कर देना है, फिर 6 नहीं बात करते हैं, तो यहां पर आप select board कर लेंगे, तो जो भी आपका board है, state board, cbsc या कोई भी board जो है, उसको आप कर लेंगे, फिर verify कर देंगे, और यहां पर 10th का roll number डालेंगे, तो यहां पर roll number डालेंगे फिर verify कर देंगे, और year of passing, कि कौन share में आपने pass किया है, तो यहां पर भर देंगे, उसको भी verify कर लेंगे, और 7 ने में है gender, वो भी तो आप जानते होंगे, उसको भर लेंगे, और 8 में है level of education, qualification, तो आप कितने level तक पढ़ेंगे, तो इसमें post matric, matriculation, higher secondary, diploma, graduation, जो भी है जाल ली है, फिर इसको verify करने के लिए फिर से होई, और permanent address आपका जो भी है, वो आपको डाल देना है, उत्तर प्रदेश, मैं उत्तर प्रदेश होंगा, और जहां का भी है, आप वहां का डाल दीजिए, तो उसके बाद आप save कर देंगे, तो यहां का form पहला step हो, फिर यहां पर आपको मांगेगा की mobile number और OTP, तो आप mobile number यहां लेंगे और यहां पर submit कर देंगे, जो आप second step में आएंगे, तो आपको कुछ इस तरह का पूरा interface दीखेगा, और मैं बराता हूँ आपको क्या क्या भरना यहां पर, तो पहला 11 A category बता रहा है, तो उसमें आप जो भी category है यहां नेपाल के हैं यहां भूतान के हैं तर देका हूँ भूतान, तो इसमें आप वो भर देंगे, फिर identification mark, identification mark में identification mark कर देंगे, और are you a person with benchmark disability, मनलब की आपको कुछ दिखता था है या पिर जैसे आपको कम दिखता है या कम सुना जेता है वैसे भी कुछ type of disability, तो आपको न नहीं है तो नो कर देना है, जिसके बाद 14C को भी अगर नहीं है तो फिर इसको भरना नहीं है, इसमें 15A में permanent address डालना है, इसमें state डालना है, कौन से state से हैं, और 15C में district डालना है, उसको select कर देना है, और 15D में pin code डालना है, फिर वैसे ही आपको पुरा ये, फिर इसको कर देना है, अब आपको जो तीसरा step है वो आपको कुछ इस type का दिखेगा, और इसमें आपको ज्यादा कुछ नहीं भरना पड़ेगा, बस जो मैं बताता हूँ वो आपको बना पड़ेगा, नाम और father name, mother name, ये सब तो आपको पहले से मिलेगा, और बस आपको भरना क्या है इसमें examination center बरना है आपको, जो आपके नर्जीक हों वो भर लीजे, और यहाँ पे medium for typing test, तो यहाँ पे आपको जो हिंदी और English जो भी करना है वो कर लीजे, अगर आप 12th pass है, science और mathematics से तो S कर दीजे, और इसमें 18 पूछ रहा है कि आप X service मैंने, तो इसमें आप no करिए, कि अगर service कर रहे होते हैं, तो फिर आप X कर दिये नहीं को no कर दीजे, और यह सब जो दिख रहा है, यह सब कुछ नहीं भरना है आपको, और उसके बाद, यहाँ पे weather seeking age relaxation तो इसको आपको no कर देना है, और if age relaxation code तो इसमें आपको code भरना पड़ेगा, अगर आपको S करना है त और highest qualification में आपको जो आपकी highest qualification है तो वो आपको भरना है, अगर नहीं है तो उसको छोड़ के ना है, और यहाँ पे status मांगा है, selected status, passing year जिसने साल में आपने पास किया और कौन सा board है वो आपको और यहाँ पे name of university board, तो आपको यहाँ पे अपना photo और signature अप्लोड करना है, जो 20 फोटो होनी चाहिए, वो 20 से 50 कवी के बीच में, और image size होनी चाहिए, 3.5 cm, width 4.5 cm, और height, और signature जो मांग रहा है वो 10 से 20 कवी के बीच में होना चाहिए, और इसको आप select करना है, और date on which 27 कह रहा है, date on which photograph has been taken, जिस मतलब की तारीक को आपको फोटो ली गई है, वो आपको date और यहां पर agree कर देना है, और यह जो capture code है यह डाल देना है, और यहां पर declaration पर click कर देना है, और आपका form submit हो जाएगा, धरने बाद, वीडियो अच्छी लगी हो तो like, comment, share करें और चैनल को subscribe करें, धरने बाद